हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Current Affairs. जो Current Affairs का जो हमारा सीरीज चलाया जा रहा है वो Weekly MCQ के फॉर्म में चलाया जा रहा है। और आज के इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा जुलाई महीने के प्रथम सप्ताह के Current Affairs, जो कि एक से लेकर सात तारीख तक के Current Affairs मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। इसी तरह टोटल चार वीडियो चार सप्ताह के अंत में आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाता है, जिसमें कि पूरे महीने के Current Affairs का संग्रह आपको मिल जाएगा। वो चार वीडियोज आपके Exams के लिए पर्याप्त हैं। अगर आप उस वीडियोज को कवर कर लेते हैं तो आप एग्जाम में Current Affairs में खुद को काफ़ी कंफर्टेबल फील करेंगे। साथ ही साथ मैं इस Current Affairs से रिलेटेड जितने भी स्टैटिक फैक्ट होते हैं उसको भी साथ साथ बताने की कोशिश करता हूं, क्योंकि जो Exams में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो करंट से रिलेटेड कहीं ना कहीं होते हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चंस की तरफ से। पहला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य की सरकार ने कोविड उन्नीस को नियंत्रित करने के लिए किल कोरोना अभियान शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ने यह अभियान शुरू किया है किल कोरोना, जिसके तहत डोर टू डोर सर्वेक्षण किया जाएगा। क्लियर है। अगर हम बात मध्य प्रदेश की करते हैं तो मध्य प्रदेश से याद रखिएगा यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है शिवराज सिंह चौहान, यहाँ के राज्यपाल का नाम है लालजी टंडन। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, question number second. Question number second है, किसे बेट 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, बेयॉन्से। ठीक है, बेट क्या है? एक बेट अवार्ड से एक अमेरिकी अवार्ड शो है जो अफ्रीकी अमेरिकाओं और अन्य अल्पसंख्यकों को संगीत, अभिनय, खेल और मनोरंजन के अन्य क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने कोविड उन्नीस मरीजों के लिए विश्व का सबसे बड़ा plasma therapy testing project Platina launch किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, महाराष्ट्र के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री का नाम है उद्धव ठाकरे, महाराष्ट्र के राज्यपाल का नाम है भगत सिंह कोश्यारी। यहाँ लोकसभा में अड़तालीस सीट है और विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीट है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है कि किस राज्य के वन विभाग ने भारत का पहला कवक पार्क विकसित किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड के द्वारा भारत का पहला कवक पार्क जो है वो विकसित किया गया है। अगर हम बात उत्तराखंड की करते हैं तो उत्तराखंड का जो एस्टेब्लिशमेंट है वो नौ नवंबर दो हज़ार को किया गया था। यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है त्रिवेंद्र सिंह रावत। यहाँ के गवर्नर का नाम है बेबी रानी मौर्य।
क्लियर है? साथ ही साथ उत्तराखंड से याद रखिएगा कि यहाँ जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, टिहरी बांध है जो भागीरथी नदी पर बनाया गया है। साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा कि उत्तराखंड में नंदा देवी पर्वत भी है। ठीक है, ये कबक पार्क को लाइकेन पार्क भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन ये भी आ जा सकता है कि पहला कबक पार्क या पहला लाइकेन पार्क, कुछ भी पूछ लिया जा सकता है। सही आंसर होगा उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन है, फोन पे ने यूपीआई मल्टी बैंक मॉडल के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी आईसीआईसीआई बैंक। अगर हम बात फोन पे की कर लेते हैं तो फोन पे का जो गठन है मतलब 2015 में इस्टेब्लिश्ड हुआ था। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु और इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है समीर निगम। क्लियर है? अगर हम बात यूपीआई की कर लेते हैं तो यूपीआई का फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। साथ ही साथ अगर आईसीआईसीआई बैंक की बात करते हैं तो आईसीआईसीआई बैंक का जो गठन है वो उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके अभी तत्कालीन एमडी एंड सीईओ जो है उनका नाम है संदीप बख्शी। क्या नाम है? संदीप बख्शी। अगर आईसीआईसीआई बैंक के फुल फॉर्म की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक का फुल फॉर्म है industrial credit and investment corporation of India. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने कितने चीनी ऐप पर बैन लगाया? ये रिसेंटली अभी बहुत ज़्यादा न्यूज में रहा है कि भारत सरकार ने चीनी ऐप्स पे सेफ्टी मेजर को देखते हुए बैन लगा दिया है कि ये सब ऐप जो है वो सेफ्टी मेजर्स में नहीं है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी 59। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईडब्ल्यूएफ। अगर आईडब्ल्यूएफ की बात करें तो इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन होता है। आईडीएफ ने किस देश के उपकरण के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी चाइना। अगर आईडीएफ की बात करें मतलब इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन की बात करें तो इसका गठन 1905 में किया गया है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बुडापेस्ट हंगरी में। क्लियर है? चलिए अगला ये देखिए, मैं यहाँ सबसे पहले कुछ जुलाई के इंपॉर्टेंट डेज आप लोगों के लिए लिस्ट कर दिया हूँ, आप उसे देख लीजिएगा, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक जुलाई को नेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट्स डे, एक जुलाई को साथ ही साथ मनाया जाता है जीएसटी दिवस, क्योंकि एक जुलाई को ही लागू किया गया था जीएसटी। सात जुलाई को मनाया जाता है विश्व चॉकलेट दिवस, ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस, बारह जुलाई को विश्व मलाला दिवस, पंद्रह जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस, अठारह जुलाई को नेशनल मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसको। छब्बीस जुलाई भी इंपॉर्टेंट है, कारगिल विजय दिवस, अट्ठाईस जुलाई विश्व हेपेटाइटिस दिवस और उनतीस जुलाई अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। तो ये कुछ जुलाई महीने के इंपॉर्टेंट दिवस हैं जो मैं आप लोगों के लिए लिस्ट कर दिया हूँ एक जगह, ताकि आपको याद करने में आसानी होगी। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, किसे पहले पीसी महालनोबिस राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है चक्रवर्ती रंगराजन, जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहां पर कोविड उन्नीस मरीजों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक खोला जाएगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, नई दिल्ली। नई दिल्ली में भारत के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक खोला जाएगा। इसका उद्देश्य कोविड उन्नीस के से स्वस्थ हुए लोगों को अपना प्लाज्मा डोनेट करने के लिए प्रोत्साहित करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश के द्वारा ये शुरू किया गया है। आखिर ये योजना, ये अभियान है क्या? ये अभियान है कि ऑनलाइन कक्षाओं के माध्यम से अपने घर पर पढ़ाए जाने वाले बच्चों के लिए स्कूल जैसा माहौल प्रदान करना ही ये योजना है हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने किस भारतीय राज्य की किफ़ायती आवास परियोजनाओं के लिए 250 मिलियन डॉलर ऋण की मंजूरी दी है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु ने ये दिया है। तमिलनाडु की अगर बात करें तो यहाँ के सीएम का नाम है के पलानीस्वामी, यहाँ का गवर्नर का नाम है बनवारी लाल पुरोहित। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, the Yogini poems love and life नामक पुस्तक को रिलीज किया गया है। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक का नाम है डॉक्टर आदिशा अदिशा दास। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई सदी में क्रिकेट के सबसे वैल्यूएबल टेस्ट प्लेयर की लिस्ट जारी की गई है, इसमें शीर्ष स्थान पर कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो देखिए, अगर हम बात इंडिया की करते हैं तो इंडिया की अगर बात करेंगे तो हो जाएंगे रविंद्र जडेजा, ठीक है। लेकिन यहाँ इंडिया की बात नहीं की गई है, वर्ल्ड की बात की गई है, तो आंसर हो जाएगा मथैया मुरलीधरन। मतलब पहले नंबर पे है मथैया मुरलीधरन जो कि श्रीलंका से बिलोंग करते हैं, दूसरे नंबर पे है रविंद्र जडेजा जो भारत के हैं, और तीसरे नंबर पे है स्टीव स्मिथ जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। तो ये तीन नाम याद रखिएगा, मथैया मुरलीधरन पहले नंबर पे, रविंद्र जडेजा दूसरे नंबर पे और स्टीव स्मिथ तीसरे नंबर पे। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनसंचार संस्थान आईआईएमसी के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए? तो इसका जो सही आंसर है वो है संजय द्विवेदी। अगर हम आईआईएमसी की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म जो होता है वो होता है Indian Institute of Mass Communication. इसका गठन उन्नीस सौ पैंसठ में किया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, विजडन ने किस भारतीय ऑलराउंडर का भारत का मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुना है? तो ये तो पता ही है किसको चुना है, भारत का अगर यहाँ पूछ रहा है तो भारत का कौन हो जाएगा? रविंद्र जडेजा हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, किस शहर में इंद्रमणि पांडे संयुक्त राष्ट्र के लिए भारत के अस्थायी प्रतिनिधि नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, Geneva. Geneva है कहाँ में? स्विट्जरलैंड में। अगर हम बात संयुक्त राष्ट्र की कर लेते हैं तो संयुक्त राष्ट्र का गठन 24 अक्टूबर 1945 को हुआ है। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और इसके अभी तत्कालीन मेंबर कंट्री हैं एक सौ तिरानवे और तत्कालीन जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है एंटोनियो गुटेरस। क्या नाम है? एंटोनियो गुटेरस। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने किसानों के लिए ई किसान धन ऐप लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा B, H D F C bank के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगर हम बात H D F C bank की करते हैं तो इसका गठन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ है, इसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में है और H D F C bank का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है housing development finance corporation. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसने केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड सीबीएफसी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ का पदभार संभाला है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी रविंद्र भाकर। अगर हम सीबीएफसी की बात करते हैं मतलब केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड मतलब central board of film certification, अगर हम इसकी बात करते हैं तो इसका गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और अभी तत्कालीन जो इसके अध्यक्ष हैं उनका नाम है प्रसून जोशी। क्या नाम है? प्रसून जोशी। अगला क्वेश्चन है, किस देश की सेना ने निगार जौहर को पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल नियुक्त किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी पाकिस्तान। अगर हम बात पाकिस्तान की करते हैं तो पाकिस्तान से याद रखिएगा कि यहाँ के पीएम का नाम है इमरान खान, यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है आरिफ अल्वी। यहाँ से एक और चीज याद रखिएगा, रेड क्लिफ। रेड क्लिफ क्या है? भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा को रेड क्लिफ कहते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हर गल हर घर जल अभियान शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C Uttar Pradesh. अगर उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर का नाम है आनंदीबेन पटेल। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कौशल कनेक्ट फोरम लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कर्नाटक। और इस पोर्टल जो कौशल कनेक्ट फोरम है, इस पोर्टल का उद्देश्य क्या है? इस पोर्टल का उद्देश्य है कि रोजगार की तलाश करने वाले को जितनी उपलब्ध नौकरियां हैं उसके बारे में जानकारी प्रोवाइड, जानकारी मुहैया कराना ही इस योजना का उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खेल पत्रकार दिवस वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे कब मनाया जाता है? तो ये दो जुलाई को मनाया जाता है और जुलाई के महीने के सारे मैंने इंपॉर्टेंट डेज है जो पहले इनलिस्ट कर दिया हूँ, वो आप कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, उसको याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस आईआईटी ने, किस आईआईटी ने एक घर से कक्षा teaching setup mobile master ji मतलब मोबाइल मास्टर जी विकसित किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आईआईटी कानपुर, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही आंसर है। आईआईटी कानपुर के द्वारा ही मोबाइल मास्टर जी ऐप विकसित किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, कहाँ पर पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान शुरू किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है नई दिल्ली, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो सही आंसर होगा। नई दिल्ली से एक और चीज़ याद रखिएगा कि इन्होंने एक लीड नाम से भी एक पोर्टल लॉन्च किया है, ठीक है, लीड एल ई ए डी नाम से भी एक पोर्टल लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने एमएसएमई के लिए 750 मिलियन डॉलर इमरजेंसी रिस्पांस कार्यक्रम को मंजूरी दे दी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा वर्ल्ड बैंक, यानी विश्व बैंक, ऑप्शन नंबर बी। अगर हम वर्ल्ड बैंक की बात करते हैं तो इसका गठन 1944 में हुआ है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन डीसी में है और अभी तत्कालीन जो इसके अध्यक्ष हैं उनका नाम है डेविड मालपास। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसे एशिया रीजन के लिए Commonwealth short story prize 2020 Commonwealth short story prize से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है कृतिका पांडे, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने एलपीजी 50-50 संयुक्त उद्यम कंपनी ज्वाइंट वेंचर कंपनी के गठन के लिए एक समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश की अगर बात करते हैं तो यहाँ की राजधानी है ढाका, ढाका, यहाँ की करेंसी है टका, यहाँ के मुख्यमंत्री मतलब प्रधानमंत्री का नाम है शेख हसीना और यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है अब्दुल हामिद, अब्दुल हामिद। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय अमेरिका को अमेरिकी को 2020 ग्रेट इमिग्रेंट से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा दोनों, मतलब सिद्धार्थ मुखर्जी और राज शेट्टी दोनों को सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरोज खान का निधन हो गया है, ये कौन थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, कोरियोग्राफर थी। आप लोग सबको इनके नाम से भली भांति परिचित होंगे, इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे फिल्म दिए हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल जब we met. Next question है, व्लादिमीर पुतिन कब तक के लिए फिर से राष्ट्रपति, रूस के राष्ट्रपति बने रह सकते हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, sorry option number B, 2036 तक। कब तक? 2036 तक। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने भारतीय एमएसएमई के लिए ग्लोबल भारत प्रोग्राम शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी सैप। अगर हम सैप की बात करते हैं तो ये एक जर्मनी की कंपनी है। सैप का फुल फॉर्म होता है systems applications and products. S for system, A for application और पी फॉर प्रोडक्ट। इसका गठन कब हुआ था? 1972 में। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस इंटरनेशनल कोऑपरेटिव डे कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, 4 जुलाई। देखिए ये जनरली हर जरूरी नहीं है कि ये 4 जुलाई को मनाया जाता है, ये जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है। ठीक है, साथ ही साथ इसका थीम याद रखिएगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है cooperatives for climate action, cooperative for climate action. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसे 2020 के डायना पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है फ्रेया ठकराल। ये दिल्ली की हैं और मात्र तेरह वर्षीय एक स्कूली छात्रा हैं जिनको इस अवार्ड के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोलामंडलम एमएस जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, B Surya Narayan. अगर चोलामंडलम एमएस जनरल इंश्योरेंस की बात करते हैं तो इसका गठन 2001 में किया गया है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो चेन्नई में है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसे रंगमंच के क्षेत्र में महाराष्ट्र सरकार के Natwar Prabhakar Panshikar life time achievement award से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D, Ratnakar Matkari. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस देश के शोधकर्ताओं ने सुअर में जी फोर नामक वायरस पाया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो चीन। आजकल चीन ही सबसे ज़्यादा वायरस खोज कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र में नीति अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है वैशाली मोहंती, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने जिप ड्राइव जिप ड्राइव से ऑनलाइन इंस्टेंट ऑटो लोन की सुविधा आरंभ की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, H D F C bank. अगला क्वेश्चन है हमारा, दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारत है। अगर हम आईएमएफ की बात करते हैं, मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अकॉर्डिंग पहले नंबर पे है चाइना, दूसरे नंबर पे है जापान, तीसरे नंबर पे है स्विट्जरलैंड, चौथे नंबर पे है रसिया और पांचवें नंबर पे है हमारा प्यारा भारत। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने बलराम योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है उड़ीसा, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। उड़ीसा की अगर बात करते हैं तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक और उड़ीसा के राज्यपाल का नाम है गणेशी लाल। क्लियर है? अब बात आती है कि बलराम योजना का उद्देश्य क्या है। तो बलराम योजना का उद्देश्य है कि कोरोना वायरस महामारी के कारण कठिनाइयों का सामना कर रहे करीब सात लाख भूमिहीन किसानों को लोन प्रदान करना। भारतीय रेलवे ने 2.8 किलोमीटर लंबी ट्रेन चलाकर रिकॉर्ड बनाया है। इसका नाम क्या है? शेषनाग। और यह किसका रिकॉर्ड तोड़ा है? एनाकोंडा का। नासा ने किस नाम से संक्रमण से बचने के लिए थ्री डी प्रिंटेड नेकलेस बनाया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पल्स नाम से। अगर हम बात नासा की कर लेते हैं तो नासा का गठन उन्नीस सौ अंठावन में हुआ है। इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में और नासा का एक मोटो है for the benefit of all, for the benefit of all.
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की पुलिस ने आसपास नामक हेल्पलाइन शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश के द्वारा ये शुरू किया गया है। मध्य प्रदेश की अगर बात करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है शिवराज सिंह चौहान, यहाँ के राज्यपाल का नाम है लालजी टंडन, यहाँ के लोकसभा में उनतीस सीट है और विधानसभा में दो सौ तीस सीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, C M F R I की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य दो हज़ार उन्नीस में समुद्री मछली उत्पादन में शीर्ष पर रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु। पहले नंबर पर रहा है तमिलनाडु, दूसरे नंबर पर रहा है गुजरात और तीसरे नंबर पर रहा है केरला। क्लियर है? अगर हम बात C M F R I की करते हैं तो इसका मतलब होता है central marine fisheries research institute, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? कोची में है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्चुअल रेस अक्रॉस अमेरिका 2020 संस्करण में पोडियम स्थान प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये कौन है? लेफ्टिनेंट कर्नल भरत। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी ने जर्मनी में PSD bank Nored open tournament tennis tournament जीता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा सुमित नागल, यानी option number B. Next question है, किस आईआईटी ने शोधकर्ताओं किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने कीटाणुशोधन बॉक्स यूनिसेवर विकसित किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आईआईटी रुड़की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीबीएसई ने शिक्षकों और छात्रों के लिए मुफ्त प्रशिक्षण हेतु किसके साथ साझेदारी की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फेसबुक के साथ साझेदारी किया है। अगर हम बात सीबीएसई की करते हैं तो सीबीएसई का फुल फॉर्म होता है central board of secondary education, जिसका गठन उन्नीस सौ बासठ में हुआ है। हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में और इसके अध्यक्ष हैं मनोज आहूजा। मनोज आहूजा। अगर हम बात फेसबुक की कर लेते हैं तो फेसबुक का गठन दो हज़ार चार में हुआ है। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में और सीईओ हैं मार्क जुकरबर्ग। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने इंद्रब्रज ऐप को लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिहार सरकार ने। और इसका उद्देश्य क्या है इंद्रब्रज ऐप का? इसका उद्देश्य है कि चालीस से पैंतालीस मिनट पहले आकाशीय बिजली गिरने की ये वार्निंग आपको प्रोवाइड कर देगा। अगर हम बात बिहार की करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है नीतीश कुमार, यहाँ के गवर्नमेंट गवर्नर का नाम यानी राज्यपाल का नाम है फागू चौहान, यहाँ जो पटना उच्च न्यायालय है उसके मुख्य न्यायाधीश का नाम है संजय करोल। यहाँ विधानसभा में दो सौ तैंतालीस सीट है, लोकसभा में चालीस सीट है और राज्यसभा में सोलह सीट है।
अगला क्वेश्चन है, कहाँ पर विश्व के सबसे बड़े कोविड उन्नीस अस्पताल का उद्घाटन किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली। देखिए, दिल्ली के उपराज्यपाल जो है उनका नाम है अनिल बैजल। तो यही अनिल बैजल के द्वारा देश के सबसे बड़े, उसका नाम है Sardar Patel Covid care centre and hospital, उसका उद्घाटन किया गया है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने वीडियो केवाईसी के माध्यम से खाता खोलने की सुविधा शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, Equitas small finance bank. अगर इसकी बात करते हैं तो इसका गठन 2007 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? चेन्नई चेन्नई में। केवाईसी की अगर बात करते हैं तो केवाईसी होता है नो योर कस्टमर. अगला क्वेश्चन है, किस एयरलाइन ने टफ कुकी अभियान की शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इंडिगो के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है। ये है क्या टफ कुकी अभियान? ये ये है कि इसके तहत जो डॉक्टर्स और नर्सेस हैं जो कोरोना वायरस के मतलब जिनको बोला जाता है बैरियर्स, तो डॉक्टर और नर्सों के हवाई किराए पर 25% की छूट मिलेगी इस योजना के तहत। अगर हम बात इंडिगो की कर लेते हैं तो इसका गठन 2006 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है गुरुग्राम हरियाणा में। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में धनवंतरी रथ मोबाइल वैन लॉन्च किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है अहमदाबाद, गुजरात में ये लॉन्च किया गया है। ये आखिर ये वैन करेगा क्या? ये वैन जो है वो शहर के विभिन्न इलाकों में जाएगा, घूमेगा, लोगों की स्वास्थ्य की जांच करेगा और जिसमें ब्लड टेस्ट, स्क्रीनिंग टेस्ट किया जाएगा और अगर किसी मरीज में बीमारी के लक्षण पाए जाएंगे तो उसे अस्पताल भेजकर कोरोना वायरस टेस्ट करवाया जाएगा। क्लियर है? चलिए, तो ये था आज का हमारा Current Affairs, जिसमें हमने जीरो एक तारीख से लेकर सात जुलाई तक के Current Affairs मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हमने अगले Current Affairs मतलब टोटल चार वीडियोज आपको मंथ में अवेलेबल हो जाएंगे। तो अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। साथ ही साथ कोई और अन्य एग्जाम की तैयारी कर लें तो उनके प्रैक्टिस सेट, मॉडल सेट या important question of polity, history, ये सारे कुछ हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching.